दोस्तो पिछले एपिसोड में हमने देखा कि कैसे सिशुनाग जैनेश्टी के सिनापती महापदमनन्द ने राजानन्दी वर्मन की हत्या करके मगत पर कबजा किया अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप पहले ज़रूर से उस वीडियो को देख लेना तो आज के इस वीडियो में हम इसके बात की कहानी जानेंगे तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं शिशुनाग डैनेश्टी के अंट के बाद मगत में महापदमनन्द ने 329 BCE में नंदा डैनेश्टी की स्थापना की नंदा डैनेश्टी मगत का तीसरा सामराज्य था माना जाता है कि महापदमनन्द के पिता एक नाई थे और वह शुद्र जाती से थे यानी सेवा करने वाले और इनके बेटे महापदमनन्द ने आगे चलकर अपनी महनत से सेना में उच्छ पद हासिल किया और सेना पती बने जिसके बाद उन्होंने शिशुनाग बंच की राजा नंदी वर्मन की हत्या करके खुद को नया राजा गोशित कर दिया महापदमनन्द उस समय अपनी ताकत के लिए जाने जाते थे महापदमनन्द ने कलिंग जोकी आज का उडिशा है उसे जीत कर एक राज की उपादी दारन की क्योंकि महापदमनन्द शुद्र जाती से थे इसलिए वो शत्रिये से काफी नफरत कर दे थे और इसलिए उन्होंने सभी शत्रिय लोगों को मारने का प्लैन बनाया और सर्व शत्रांतम की उपारिधारन की लिकिन वो इसमें असफल रहे क्योंकि वो शायर ये नहीं जानते थे कि किसी भी धर्म ये दाती का समूल नाष्ट कभी नहीं किया दा सकता नन्दा डानेश्टी के समय में बगत पंजाब से हिमाले और हिमाले से बंगाल की घाटी तक पहला था आर्केलोजिस्ट द्वारा किये गए खोजों से हमें कुछ अभिलेक प्राप्ट हुए है जिसे हमें ये पता चलता है कि नंदा डानेश्टी के लोग संस्क्रेट वाशा बूलते थे नंदा डानेश्टी के समय में लोगों के आर्थिक जीवन का मुख्य व्यवसाय फार्मिंग और व्यापार था महापदमनन के बाद नामाता है उनके वेटे धनानन का जो की एक बहुत ही अहंकारी और अयोगिश आसकता और हमेशा ही शराब के नशे में रहा करता था धनाननन ने उस समय सभी छोटे बड़े चीजों पर टैक्स लगा रखा था और इसलिए वहाँ की सारी प्रजा भी दुखी थी धनाननन हमेशा ही चराब और हंकार के नशे में डूबा रहता था लेकिन इसी समय के दोरान ग्रीक का शासक एलेक्जेंडर यानी सिकंदर सारी विश्व को जीतता हुआ अब भारत की ओर बढ़ रहा था और तभी इस बात का बता चक्षेशिला के आचारे चानके को चला फिर इसके बाद कैसे इन्होंने अपनी कूट नीटी से भारत को बचाया यह हम जानेंगे अगले एपिसोड में तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आने वाले वीडियो के नोर्टिपिकिशन आपको सबसे पहले आए आपको